करीगी विद्या दी जैकार जिस्ते बेशुमार उपकार अनपढ सदा ही फड़ी रहन दा पल्ले पैंदी हार स्कूलां दे विच ना बच्पन दे विच अक्सर पड़ दे हुंदे सी असी लिखया हुंदा सी फैले विद्या चानन होया सो डीडी पंचाबी दे सारे दश्का दा बहुत-बहुत स्वागत कर दे हैं एस चानन परिसवेर दे विच और खास औरते एस प्रोग्राम गल्लांते गेत विच मैं हानी तू गल कर रही हैं मैं स्कूलां दी अक्सर पड़ दे सी कि फैले विद्या चानन होया और ओ चानन एहुजया चानन जीते नाल साधी जिंदगी याना जड़ी ओ एक चंगा ग्राफ बाण सकदा असी उचाईयां वाल जा सकदे हैं केंदे हुंदा सी कि पढ़ना लिखना सी को मेहनत करने वालो एक समा से जो दो एक्सर किया जानना सी क्योंकि सार्या नू पड़ाई दे वास ते प्रेरित किता जानना सी और आज दे दौर दी जेकर असी गल करिये ते सरकारां दे वालो बहुत सारे उपराले किते जानने न National Education Day यानि कि आज दे दिन असी 11 नवंबर नो मना रहे हैं कौमी सिख्या दिवस और खास औरते मुलाना सहब दे बहुत सारे उपकार ने साड़े उते क्योंकि उना ने साड़ी सिख्या दे वासे खास औरते हाईर सिख्या ने जेकर सिगल कर देयां ओदे वासे बहुत सारे ग्राम दे विच साड़े नाल गालबात करन दे वासे गुरु नानक देव यूनिवरस्टी अमरित सर दे सिख्या वी पागतों प्रोफेसर डॉक्टर अमित कोट सी साड़े कुल पांचने सार बहुत-बहुत स्वागत कर देया तो आड़ा कौट साब सब तो पहले एही पुछांगे कि 11 नवंबर एही दिन चिड़ा है कौमी सिख्या दिवस दरूप विच क्यों मनाया जाना है सब तो पहले मैं जवाब दूआज तो पहले नेतु जी तवानू ते सारे शुरुतावानू नेशनल एजुकेशन दे दी बहुत-बहुत मुबार्ख बात शुक्रिया जी ग्यारा नवंबर एक एहोजा दिन जदो एक एहोजी सक्षियत जिसने एजुकेशन फील्जे बहुत कंट्रिब्यूट केता है जड़ा पारदा आज एजुकेशन सिस्टम है उदी नीव जड़ी है ओ मुलाना साब ने रखी 11 नवंबर उना दा बर्थ एनिवर्सरी है तो उना दी बर्थ एनिवर्सरी नू राष्ट्रे सिख्षा दिवस वंजो बनाना जड़ा उपराला इंडियन गौर्मेंट ने 11 सेप्टमबर 2008 नू किता उस्तो बाद हर साल इस दिन नू 11 नवंबर नू राष्ट्रिय एक ता दिवस वंजो बनाया जाना है मुलाना अजाज दी जो सी गल कर दियां ते सड़े अजाद पारत दे पहले सिख्ख्या मंत्री भी रहे ने हो ओना दी कॉंट्रिबूशन जो रोसी गाल कर दियां किन्नी रही है खास ओरते पारती सिख्ख्यानों लेके अज दे दोशे जे करें तो सी देखो ते इंडिया दे विच एक हजारदे कर ब यौन olabilirस्ट इस ने चाहें स्टेट यौन यह इनना वड़ा एजुकेशन सिस्टम जड़ा है ओ मुलाना अजाद दी देन है सब तो पहला इंडियन जदो इंडिया आजाद होया पारत आजाद होया उस तो बाद पहला यूश्टी एजुकेशन कमीशन उनादे हेट शुरू होया ओ तो हाइर एजुकेशन दी कर रही है यूश्टी ग्रांट कमेशन उदा भी जड़ा एस्टेश्मेंट है ओ मुलाना साब ने किता इस तो अलावा बहुत सारी संस्था माज जड़ियां आज इंडिया ची नहीं पारत ची नहीं सारे देश देविच जनादी बारे गल्ला कितिया जेंदियां जेंदिया इंडिया इंसिट्यूट ऑफ साइंस बैंगलोर ओ है इस तरह ही स्कूल ऑफ आर्टिटेक्चर एंड प्लानिंग है यह तीन चार इंसिटूशन से हो जेने जड़े वर्ल लेवल ते जनाँ रिकगनाइस केता जानता है एक्टो दे पड़े होई बच्चे इंडिया जी नही स्कूल नो काड़ जान दे विच यह बाकी जगात होते मनाया कितना जान दा है इनू अले-अले-अले तरीके ना मनाया जा रहे है बहुत सारा कुछ डिपेंड करता है कि जड़ी स्टेट मशिनरी है ते नेशनल मशिनरी है उसनो किसना टेकप कर दिये अले-अले-अले- उननने बहुत जोर पाया कि free ते compulsory education होनी चाहे दिये 14 साल तक दे बच्चेया बास थे ओ बच्चेया नो लेके आना एक चैलेंज है क्योंकि बहुत सारे बच्चे जड़े खास करे पेंडू एरियास दे विच बच्चे रहने ने उनननू स्कूल दे विच लेके आना बहु सिर्फ इस करके नहीं कि मुलाना साब दे बारे दस्या चाहे पर मुलाना साब देडा एंफेसिस थी कि education जो तक तुसी प्रमोट नहीं करोगे अच्छा समाज नहीं बना सकते खास करके democracy वास्ते लोगतंतर वास्ते education एक बहुत importance रख दिये जय तक तुसी आप educated नहीं होंग पड़े लिखे नहीं होंगे तो आड़ी अपनी समजन दी सोचन दी शक्ती independent नहीं होएगी तहां तक तुसी लोगतंतर नो successful नहीं बना साथे ज़े सो स्कूला दे विच competition कराने debates करानिया allocation कराने colleges दे विच seminars कराने एक्सपर्स दिस रहूं ए प्रोग्रम तुसी करा रहे हो यह उसी दा हिस्सा है कि जिते तुसी लोकांची अवेडनेस देन दी कोशिच कर रहे हो कि national education दे क्यों आसी अपनी संस्थावानू educational संस्थावानू किस तरह कंसोलिडेट किस तरह स्ट्रोंग सशिस्तिकरन कर सकते होना दा ए चीजा इस तो अलावा बचयानू अलग-अलग educational institutions दे विच लेके जाना जे विजिर्स कराने होना दे एही नहीं एक उपराला government of India ने भी किता जिसरह कुछ दिन पहले तुसी देख्या होना है कि पंजाब दी एक accreditation दी एक assessment दी रिपोर्ट आई जिदेच पंजाब जड़ा सी ओ टॉप ते सी सो इस तरह दे उपराले करने कि इंटर-district competition कराने कि केड़े institution चंगे ने केड़े teachers चंगे ने केड़े बच्या ने बहुत अच्छा परफॉर्म किता अचीव किता उन्हों रिकगनाईज करना जे कोलाज बनाना इस तरह दे discussion forums करने जे ए बहुत सारे प्रोग्राम्स ने जिनानू जिनानू मना के national education दे जेड़े objectives ने उन्हों अचीव करने दी कोशिच किती चांदी बहुत सारे एहोजे उपराले ने जिने विचे देख्या जानदा है कि बच्चेया नू खेड़ खेड़ विचे सिखाया जानदा है और ओदे नाल तो हानू की लगदा है कि बच्चेया जड़ा मानसिक जड़ नहीं होदा उन्हों नू फटा होदा कि आच नहीं पट रहे हैं उन्हा बेसिक जड़ा एक परपस होदा है स्कूल जानदा भी या कर दे विच विच बड़ा नेच्रल इंस्टिंक्ट हूंदा है खेड़ खेड़ दे विच तुसी सिखा सा दें बचे बॉल खेड़ रहेने ते तुसी दस बॉल्स अपने को रख लिया, एक बोल देती, चल एक फड, दुजी फूल, तीसरी फड, हुन उन्हानु एक दो तिन आप पही आ रहा है, कि इसने सिखाया नहीं, पर टीचर नुँ जदो बच्चा स्कूल चाह जा जाना है, टीचर ने बहुत सारी एहोजिया, बेहाना, टाक्नीका आजू इसो करना हrows, जित नहीं, लगधा है कि उतलो। जुदे, त्वं सब्सक्तार स्वराशा की प्रदा उसे परषन करना होना है, टीचर ने पही सहिरे भाग्युद एयर जटाeton दूशकाई उस बाद ले जा फ़्व 2 प्रदेस है पढ़ाब जहीं प्राइमरी एजुकेशन पहली स्थेट है जिणना ने प्रामएर एजूकेशन स्यूरु किन प्री प्राइमेरी वान प्री प्राइमेरी टू उस तो बाद हून तोसी देख्या होना एक नैशनल एडुकेशन पॉलिसी आई दो हजर वी दी उदेच भी एक एहा गया कि अर्ली चाइड़ूड केर एन एडुकेशन कि जड़े चोटे बच्चे हुने ने उन्हानों फॉमल एडुकेशन दा पार्ट बनाओ क्योंकि इस टाइम देविच बच्चे ने जो पढ लेया जो खेड लेया जो कर लेया वन तुसी देखो कि छोटा बच्चे जो साइकलिन सि इस बच्चे ने बहुत बच्चपंच सिख ली और बहुत अच्छा तैराख हो जाएगा जिन्ही जल्दी तुसी बच्चे नूँ एक्सपोशर दोंगे और एक्सपोशर सिरफ पढ आईदा नहीं दिमाग नू ठीक करनदा नहीं उधे हाथ पैट चंगी तरना चलने चाहे इही नहीं उन्हों जड़े इमोशन्स हैं उदी सोच जड़ी है उदा सुख दुख जड़ा है चलने शक्ती मिलनी चाहे दी कई थांते तुसी देखोंगे बच्चे जदो 10 ता 12 ता रिजल्ट आदा बोर्ड दा कई बड़ी बड़ी मारियां खबरा देख देओ कि बच्च पराती कि उन्हों याद हो गया उन्हों दे अन्दर तक पड़ाई नहीं गई जी छेदो टुसी प्लेष केड़ा खेड़ा ची पड़ान दी बड़ी खेल करदे Report ऑने उन दुख रुग्र करें लोग तर दुशन ऑन्सील शुशल तब बच्चे दा बेस ही जड़ा है बड़ा अच्छा बन जान दा जिए गासी इस तरीके नाल समझाईए एक दुजी गल बच्चे दे दिमाग दे उते बर्डन नहीं होंदा जी एक यस्पाल कमेटी सी जीदे चे गली ऐसी कि लर्निंग विदाउट बर्डन कि तुसी बच्चे बोज लेके नहीं जाना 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 कि जड़ा डॉक्टर आप होंदा है, वहीं पढ़ांदा है, बिलकुल, जदो ओपरेशन करता है, वह दसदा है, कि देखो एह हो रहे है, एह हो रहे है, बिलकुल, डॉक्टर आप तुसी गाल कीती, डॉक्टर दी, नाल कीती, अधियापक दी, क्योंकि अधियापक दा रुत्बा जड़ा ना, ओ माबाप तो बाद ओहीं ओंदा है, कारण नहीं है, कि बच्चे ने माबाप देखो लो जिनना सिखना, शायद उस तो भी ज्यादा अपने अधियापक देखो लो सिखर है, शुरु आती दौर दी जैसे गाल कर देया, छोटे बच्चे या वड़े बच्चे, कोई भी है, मतब जड़ा भी एक विद्यार्थी पढ़दा पे है, ओदे वास्ते अधियापक दी किन्नी पूमे का है, किमे अधियापक कि उन्हों लगे कि हर बच्चा जड़ा सामने बैठ है, ओउ उदा अपना है, बिलकर, ओउ उन्हा बच्चे या अपना पविश्च देखदा हुए, एक फंडमेंटल गल है, एक मेन गल है कि बच्चा जड़ा टीचर है जड़ा ओउ बच्चा नो प्यार करने वाला हुए, नॉलेज ता आजकल तुसी देखो कि मोबाईल फोन लो, इंटरनेट उस ते होंदा है, तुसी कोई भी सर्च पाऊ देश गूगल ते, तो उन्हों सारी इंफोर्मेशन मल जान दी, बिलकर, नॉलेज होते पई है, पर उस नॉलेज नू विज़न देवीच, जड़ा जड़ा कॉंटेंट नू, जड़ा सब्जेक्ट है, जो चीजां ओदेश लिखिया है, किताब माँ चुए, उन्हों इस तरीके ना पढ़ा सके कि जिंदगी देवेच बच्चा उन्हों इस्तेमाल कर सके, एक ता ही हो जड़ा होई, दुज़ा ओ बहुत प्यार करन वाला हो जड़ा बच्चे प्यार नहीं कर दे, बच्चे आँ छी अपना पवेश्णी देख दे, ताहने तुस्य चंग अध्यापक बढ़ी नी सकते, कैने भी एक चंगा, एक ओर्णरी टीचर जड़ा है, ओन्हों नू समझ देन दे, बहुत अच्छा टीचर जड़ा है, ओन्हों स करता है। जह डोसी बॉचसपाराया करता है कै तो आनू चंगा demonstration देना आन दा है, तो आनू चंगा laboratory work करना आन दा है, तो तुसी उधे चे, ओ qualities develop करन दी कोशिच कर दे हो कि हर काम जड़ा करना है, ओ चंगे तरीक नाल करना है, चाहे हो I.S. बन ज़े, चाहे हो engineer बन ज़े, कुछ भी बने चंगा बने, बिलकर, So teacher, एहुजा profession है, जड़ा, मिला दा है, is mother of all disciplines, हर profession दे बन्दे, teacher तो पड़े हों दे, तो उन्हों किते ने किते कौपी करना दी कोशिच कर दे है, आपने विभार्च, गाल कीती सी अदियापक दी, अदियापन दे किते दी, पार हून गाल आउं दी है कि सादा जड़ा surrounding, सादा आड़ा द्वारा, एक अदियापक किदा ना सरजे, जड़ा बच्चा, मतलब वदिया तरीके दनाल या एक यालो कि बड़े असान तरीके दनाल सिख सके, तो उन् चार जड़ें कोई दिवारा हुन दियाने उन्हाननू जड़ा सबचेक्ट उसा प्टारे हो उधना जोड़ दो, खाली दिवारा ना हून उधे चार तस्विरा हून, उस सबचेक्ट दियान माउंटेंस पढ़ा रहे हो ते अलग लग तरहón्टेंस ते उठे पिक्चर्स लगिया हो एक तो महोल हो जिथे कि टीचर कोई भी चीज समझा रहा है ते उन्नों दिखान वास्ते है पहली गर दो जिकल बच्चानों आजकल वर्चुल लैप्स हैं गौर्मेंट ऑफ इंडिया ने बड़े सारे डिजितल इनिशेटिवस किते ने जिथे ओ टेक्नोलोजी दा यूस कर रहे ने वर्चुल लै वर्चुल लैप्स दिख सगदा है वह एक कदो सफेद रंग दा बादल बनेया वह बादल काला कदो हो गया वह बड़े बड़े से शेप कितना हो गये वह बहुत थिन जे कोटन वंगू कदो हो गये कदो उदे चो बारिश आओगी कदे उदे चो बरफ आईगी हूँ ए गल उना चीजहां दा फाइदा ले सगदेने एक कंप्यूटर एक प्रोजेक्टर क्लास रख्या हुए बाकी सॉफ्ट्वेर्स गवर्मेंट अफ इंडिया दे रही है उना उन्होंने यूज़ कर लो था सो एक वड़ी गल जड़ी मैंनू अपने एक्स्पिरिएंस तो लगी कि क्लासिस दे विच टीचर जादे बोल दा है बच्चे नहीं बोल दे कोशिश ए करिये कि जितने बच्चे बोलन जड़ी नौलेज है जड़ी ए चीजहां वर्चुल लैप्स हैं एक सारी-सारी किताबह दा डिजिटलाइज़िशन करता इक किताबह पहिया ने उन्हों लिखे होई ने उन्हाज जवाब लिखे होई ने जड़े-डे कोशिशन किताबह दा लिखे होई ने सारे जवाब उत्थे ओन्लाइन पहिया होई ने जवाद बच्चे नहीं दस दे लोड़नी एक टीचर सरफ दस दे के उत्थे जाओ तै एदना तुसी डाउनलोड कर लो सवाल जवाब मिलगे ओ काम क्लास करनवाला नहीं है क्लास यह है तुसी पढ़ लो उस तो बाद आसी क्लास चे ग्रुप्स बनाके उन्हों एक प्रॉब्लम दे दो आप अप अशी गल बात करो टीचर गल बात ना करे टीचर सरफ देखे कि लड़ देता नहीं है चगड़ एक दूजी गल अरामना सुन दे है उधनल की होना है कि बच्चे होली होली उन्हों गल करनी आएगी उन्हों सोचना आएगा ओ क्रियेटिव होंगे ओ इमेजिनेटिव होंगे साड़ी प्रॉब्लम है कि असी डिग्रियां दे देनने और उस तुबा नोक्रियां नहीं लग प्रॉब्लम्स तो कितना सॉल्व करना है आसी हानु आँदा ही नहीं सानु सिखाया ही नहीं क्लास देवी तो सिरफ उन्हान ने पढ़ाया सी आसी याद कर ले एक्जाम देता सी जिकर सी चानने की चंगा महौल बने पढ़ाई लिखाई दा तो उधे चे सानु कोशिश ए क जो बोलो की कितना सी ये प्रॉब्लम्स देती सी मैं उधा सेलूशन की कड़िया आप पर शी गल बात करके उजरा सेलूशन देने सारी क्लास उसते कुशन आंसर कर दिये उन्हें तो एहो जा महौल तो सी क्रेट कर दें और बच्चा सोचना शुरू कर दा है बच्चा करना तो मिल देयां जी उच्चा कर दियो नाम तूसी मापियां दा चंगिया पड़ाईया करके जेम विच्च जाके दूसी सेदवी बनालवो नचे हुन्दे माले कोई चंगी चीज खालवो आवो रोटियां ते मखण मणाया तरके जा कर दियो नाम तूसी मापियां दा चंगिया पड़ाईया करके पुच्चा कारते यो नाव दूसी मापियां रटंगियां पड़ाई न्या कारेगे सक्किया परावावागु यारावेच खडिये निक्की निक्की गालेउं तक देविना लडिये सक्किया परावाः पुच्य खडिये निक्की गाले उत्रक देविना लडिये तैवे मिलना की लोका ना लड़ ten पुच्चा कार देयो नाम थूसी मापियां रटंगिया पड़ाया करे इस वोड़े तुसी हो जी प्रोग्राम गल्ला ते गीत वीच ते गाल बात कर रहे हैं आज खास 11 नमंबर दे उते कौमी सिख्या दिवस दी ते साड़नाल अमित को उतसी खास तो और ते अमरित सर्तों गुर्णालक देव यूनिवर्स्टी तो पहुंचे हो इने ते गाल करे सिसी तो पहला मिड़े मील अक्सर बच्चिया नू दपैर दा खाना दपैर दा पोजन स्कूलां दे विच दित्ता जानदा है तो तुछान की लगदा है की ओधे नाल बच्चियां दा स्कूलां विच आणदा रुजान वद रहा है की नहीं? मिड़े मील एक बहुत अच्छी स्कीम है गोवर्मेंट ऑफ इंडिया दी अब अलकलाम जी ने बहुत फोकस किता से इस गलते की 14 साल तक दे बच्चे उन्हानों फ्री ते कंपल्सरी एजुकेशन तो हुन ता विल भी आ गया है की तुछी लागिनों ए सारा सारी रस्पों करा देने एक चाइड लेबर दा भी एक्ट आया जिसे तुछी एक खास उमर तक दे बच्चें तो काम नहीं ले साथे एक कहना की काम नहीं लेना पर मुझबूरियां मापियों दिया अपनिया हुन लादा की ए बच्चा मेरे नाल जाके मजदूरी करेगा की कुछ पैसा ए अपने काम कर रहे हो देने उस लिहाज नाल मिड़े मेल एक हुजी स्कीम सी जीदे चे किता गया की बच्चे दे खान पीन वास्ते पेरेंट्स नूँ खर्ष करन दी लोग नी नमबर वन दुजी गल एक नूट्रीशन दा इश्यू सी की पड़ेगा बच्चा तहीं जेकर वो फिजिकली हेल्दी होएगा बिलकुल मापयों कोल जेकर पैसे नहीं है उन्हानों चंगा खाना खलान वास्ते ते बैलेंस डाइट बच्चे नूँ जाएज ता जो ओ चंगी तरह पड़ सके जे ओ एक दुजा अबजेक्ट इसे जो मेरे खालनाल मिड़े मेल एक बहुत अच्छी स्कीम रही गवर्मेंट ऑफ इंडिया दी जिन्हानों बहुत सक्सेस्फुली इंप्लीमेंट भी किता गया देखिया गया कि बच्चेया दे नुटिशन लेवल वदे अंगनवारी वर्कर्स जड़े सेंटर्स ने प्री प्रमेरी सेंटर्स ने उथे स्कूल्स ने एक पूरा स्ट्रिक्शर बनाया है कि खाना बन रहा है खाना डिस्रिब्यूट हो रहा है क्वालिटी भी चेक केते ही जान दिये तो वह एक अच्छी स्कीम है मैंने लागा दा है इसे ना जोनों से गाल कर देना पहली तो लाके अठवी तक किसे भी बच्चे नु जड़ा ह और है ओ फेल नहीं करना तो वहनों की लगदा है कि एदे बेंच जड़ा एक हाँ पकी नजरीया ते ना पकी नरीया क्योंकि दोनों ही आ जानदे ने एदे प्लस पॉंट थे माइनस पॉंट की लगदा है कि कित्वों तक वाजजी बहा है सारा कुछ आठवी तक बच्चा नू फेल ना करना भी उसी नीती ता एक हिस्सा से कि बच्चानू कमपस्ट्री ते फ्री एजुकेशन देनी है असी कहने भी एक स्थेज तक बच्चा जुरूर पढ़े पर इचे दिक्कत क्या आई पॉलिस से कोई दिक्कत नहीं है तुसी बच्चे नू पढ़ाओ ते फेल जेकर करोगे तो बच्चे दीमोटिवेट होंदे ने फिर स्कूल छड़ देने ने तुसी बच्चे नू फेल करता होने अगली क्लास आना ही नहीं है तो आधा मन्तव यह है नहीं तुसी कहने हो कि ब किता गया फेल नहीं करना पर जदो असी एह नीती बनाए कि बच्चे नू फेल नहीं करना उस नीती देनाल टीचर अध्यापक दाज़ा कमिटमेंट है ओ बदना चाहिदा सी ओ नहीं बदिया ओ थे थोड़ी जी दिकत रही किस रहा मैंनो याद है कि 70s देविच 70s और 80s द उनह ने कहा भी 3 subjects हुन्दे ने एक ता स्षोल सांस हुन्दी एक लैंग्वएच हुन दी एक साइंस हुन्दी एक अन्वर्मेंटल साइंस के अंदिस हुन्दी उन्हाने हर class दे हर subject तीन subject दे एक एता भी जदो पहली class पास करे गा भच्च ए उन्हों ए चीज़ा आनिया चा हुन वह डॉक्यमेंट जद बनेया इस करके सी भी स्कुलांज जाये टीचर्स दी उस साबनाल ट्रेनिंग हुए ते उस तो बाद फेलता ना करन पर एंशोर करन कि जदो बच्चा एक क्लास तो दुजी क्लास प्रमोट हो रहा है उन्हों ए चीजना जरूर आने चाहिए उन्ह समग्र सिख्षा जरी एथे भी हार स्टेट्स दे बीच भी उदा एक अभियान बन गया हुए हुए उदेच उन्होंने क्या किता कि तिन दो स्कीम सिगियां तिन स्कीम चल रही है ने गवर्मेंट इंडिया दी एक SSA सर्व सिख्षा अभियान एक RMSA राष्ट्रिय माध्यम सिख्षा अभियान तिद्धा टीचर एद्यूकेशन अध्यापक सिख्षा जिस रहा B.A.D.M.A.D. माध्या हो ने बिलकुल स्कुल ना तो बाहर के जाएगा, सभी कोशिश होने चाहेगा है कि आशी हले वी सारा लिट्रेसी रेट जेडा है ओ 77 दे कशाट है पंजाब दा गोडिदा काठ है। मुंडिधा, 80 दे करीब है कुडिदा 90 कशी दे करीब है। हली सपराइब लोड लूड है कि लिटरैसिव दे जहे सी आज वह शुल वह सादर ड़ा कि बच्ची कड़ी करकर के बारब केश जग वासदी केश लेक्ट केडियां का अनिया नाधियां की दिर१ा कि मुंडेयां दे जड़ी यह ज्यादा रेशु है कुडियां दी कट है किस तरीके द नाल जड़ी पारत सरकार है या सरकारां द्वारा केड़े-कड़े नवेक अधम चक्के जान देने जड़े कुडियां दे सिख्यानू जड़ा उबार केलिया क्या आणा एक अलग तो एक फील्ड है जिनू केंदे ऐसी इंक्लूसिव एजुकेशन कोडिया दा मसला हो गया दलिस दा मसला हो गया जड़े रूरल एरिया दे विच पेंडू एरिया दे विच बच्चे पढ़ रहे ने उना सारे नो एही नी जड़े बच्चे थोड़े जे मेंटली व उदे वास्ते बहुत सारी स्कीम्स ने एक ता चोदा साल तक हर बच्चा चाहे मुंदा होई चाहे कुडी होई उन्नू फ्री एजुकेशन मिलनी मिलनी जे उस तो बाद बहुत सारी एहुजिया स्कीम्स ने जड़िया बच्चेया नू पता ही नहीं है खास करके पिंडू चोटे टाउंशिप से भी जड़े कॉलेज इस ने उत नहीं पता जे उजी सी मुलाना आजाद जी देना आते एक सिंगल गर्ल चाइल्ड फेलोशिप चाहल दी जे कि तुसी अंडर ग्रेजुएट एडुएट एडुकेशन पोस्ट ग्रेजुएट एडुएट अपने वल्लो बहुत कोशिश कर रही है कि बच्चियां जड़ियाने उना नू किते पैसे दी कमी करके अपड़ाई ना रुखिए पिछले कुछ समय तो ना इक स्मार्ट स्कूल दा पर चलन सा डिपार दे विचे चले आसी पंजाब दे विच भी देख रियां अलाग अला रैंक कर दे हैं गवर्मेंट आफ इंडिया कर दी है उदेच पंजाब 2018 देविच तेरवे नंबर ते सी 2019 वीदा जड़ा रिकॉर्ड आया जड़ा असेस्मेंट आई उदेच वो टॉप कर रहे है उदेच वो टॉप कर रहन दा एक रीजन ये है कि स्कूल्स अरा मेरे खालन बच्चे उनु चंगा लगता है जदो तो सी स्मार्ट स्कूल देविच एंटर कर दे तो अनलादा साफ सुतरा है कलरफुल है उदे कुछ ना कुछ मैसेज लिखे हूए ने इस तो अलावा क्लास देविच जाने हो तो अनलादा भी किते ना किते कोई ना कोई डाग्राम ब गया होया है इची जाओ ओथे एजुसेट दी फेसिलिटी है ओथे यूट्यूब चैनल बच्चे देख सकते हैं जे ओथे NCRT जिन्हें भी तक्निकी वो रिसोर्स है ओथो कर सकते हैं हर रोज गौर्मेट ऑफ पंजाब दा एजुकेशन देबार्टमेंट है ओ छोटे बच बच्चे देख सकते हैं जे अग्रेजी पडान देविच ओधसरं गे इस सेंटेंस बताओ बच्चे अंग्रेजी माध्यम देविच पढ़ सकन देविच देविच वोगेब्ली इंप्रूव होए ओनलाइन एजुकेशन इबुक्स देख दिया ने उन्हों फ्रीली डिस्रि देखो जी गवर्मेंट ओफ इंडिया ने रिलीस के थी उधेच इंफ्रस्ट्रॉक्चर गवर्नेंस ते एकस्स ए तिन एरियास हो जेने जिदेच पंजाब टॉप थे एक मारी गल्जडी है पंजाब वास ते वे की एक लर्निंग आउटकम थे क्वालिटी ओफ सब्सक्राइटी ने किया है कि मिनिममम लेवल्स ऑफ लर्निंग बना ले एसना ही हर क्लास देविच स्मार्ट स्कूल बन गे होना सी डिसाइड कर लिए कि दूजी क्लास बच्चा ताहां पास करगा जेकर उन्हों ए चीजा आन दियां हो बिल्कुल बिल्कुल एक क्वालिटी एजुकेशन होवेगी जेकर दूजी क्लास है विच आ आ चीजा बच्चे नो आन दियां ताहों तीजी विच जावे तीजी विच आ आ चीजा ने ताहों चौती विच जावेगी फेल नी करना पर ए एंशोर करना है ए टीचर दी कमिट मैंने कि ओ सारे सारे यह सारे सिख्या देविच जोर्वर सी कर देना ओनना क्लासा है देवलों गेडियां में बढदीयां ने जी दनाव प्च केट खर्चे देविच ज्यादा देविच परापत कर सके देखो ये देवास से बड़ी सारे कम गवर्मेंट अफ इंडिया ने क्योंकि हार एजुकेशन जड़ा है ओ एते में एक होर कंट्रिबूशन अबुल कलाम जी दा दसना चाहांगा कि जदो ब्रिटिशर्स होंदे सी है थे अंग्रेज होंदे सी ते उनने एजुकेशन जड़ से प्रिविंस दा रख्या होया सी उदेच प्रिविंस ही डिसाइड करदा सी कि एजुकेशन के हो जी देनी है जदो अजाद होया थे एजुकेशन मिनिस्टर जड़े सी सिख्या मंत्री कलाम साब बने सो उनने एसेंब्ली देवेच ए आर्ग्यू किता कि मोसली लोग केंद दा कंट्रीबिशन होएगा उना दा कंट्रोल होएगा जो जदो सी हार एजुकेशन दी गाल करदे हो तो बेसिकली दोमेन सेंट्रल गूर्मेंट दा है उदेच एक चीज जड़ी ऐसे शुरूच भी कहिए से कि क्वालिटी एजुकेशन किसना देए जे उदेच एक प्रॉ देच मेंटरिंग होएगी ते इंटर्नशिप होएगी फोन मोस्ली युनिस्टी जड़ियां ने एइंटीग्रेट कर अपना स्लेवर से ऐसता बनारियां ने उदेच इंटर्नशिप एक मेजर हिस्सा होएगी जे में टीचर एजुकेशन देच ओर बीड जिस्तरा है कि हार एजुकेशन देवेच कॉंटेंट जड़ा है वह बड़ा इंपॉरेंट है कि बच्चेया नों तुसी ओते खिडाना नहीं है ओते बच्चे मैच्योर ने जो कॉंटेंट क्वालिटी कॉंटेंट मिलना चाहिएदा है तो गॉर्मेंट ऑफ इंडिया दे बहुत सारे इनिशेटिवस हैं एक पोर्टल है जिसे मूग कोर्से जड़ेने ओंदेने ते जानदे जानदे मैं एवी जानना चाहांगे कि एक दौर ओसी जदो सी किताब बादेना पड़े होंदे सी समाझ जिद्धा जिद्धा बदल रहा है उमें उमें साधे कोल होर भी वास्ट यहा जानदे जानदे की संदेश देना चाहनदे हो कि आनव आले समेदे विच बच्चिया नी पड़ाई जड़ेगी यहां जड़े किताब बादेनाल जुड़ना बढ़ा ज़रूरी है तो अनू किताब बादेनाल प्यार करन दे लोडे ताहीं तुसी जो लिखक कह रहा है कोई डाउट ने लेकिन जिस तरह दा महौल बन रहा है किताब भी इबुक्स आगिया में जो फिजिकल कॉंटेंट जड़ा है फिजिकल प्रिंट बुक्स जड़ी है ओ थोड़ा जा किते बैक सी टले रही है खास करके एडवांस्ट सिटीज देविच यह स्टेश देविच लेकिन मैंनों यह लगदा है कि यह दोने कठियां चलांगी है जिसी युट्यूब ते जाओ कॉंटेंट नाम परो तो वीडियो मिल जादी हुन जेकर वीडियो है ते आपा ज़रूर किताब भान देविच ऐसना ही तो अच्छी किताब चाहिए दिए तुसी ओनलाइन जान घ्रीक गौर्मेंट ऑंडिया दा इनिशेटेव है ओथे क्रोड देवच किताबां फ्री मिल रही है इस तो अलावा इन्फिलिबनेट है गौर्म्ट ऑंडीया दा एक इनिशेटेव जानल्स ने किताबहने ओडियों खुट अधरूर्मे परेश कर दीं तवनों फ्रीं दे पोडियां ते केड़ना सिखाया असी तैनु लिखेना ते पड़ना सिखाया होडी होडी पोडियां ते केड़ना सिखाया पूचारी के ओ अतास वे हून तैनु की आखा फेल कामा के तैनु पास हून तैनु की आखा फेल कामा के तैनु पास सुगन तंग किया था सब तो दर अपमान पर हजिर तरी जो मान पर साठिया ही फिलिया में आउसा नुकें दिया उंगली भड़ाय जो दो पॉंचा भड़ लें दिया साठिया ही फिलिया में आउसा नुकें दिया उंगली भड़ाय जो दो पॉंचा भड़ लें दिया बारो मिठिया ते अंदरों कटास अरो मिठीन ते हैं दो रहता है पूरते है युझा है मesz vereப है वर जब करने दो ग्रियां सुट 快ए जां समय ठ differences विर जो प्रबडमाई थ gagnा वे घरां को राजते ke बोডoni thou जडव छुट बुट दो खाध गा हमान Պाया सुर יצivia क साह दोノ तेरे कोल तान पूरे साटे कोल खंजरी, किन्ना चिरुवे खांगे कलोल करू कंजरी